नमस्कार, अन्माइक क्लास मा माँगो बिद्ध पड़े अलको तर्प पड़े यहां पड़े स्वागाच्छा क्लास 12 तथा BBS 2nd year अंतरगत Accounting for Material or Inventory Management चाप्टर मा समामी र एस चाप्टर मा मा यहां उर लाए Inventory Management संगा सम्मन्दित First Techniques EOQ को बारे मा Formulation Method बाट एक्जामपल अरू सलूशन करिड़ाएगो छू र आज पनी मा यहां आरू संग युटा एक्जामपल लियर अपस्तित भाएगो छू रत्यों क्वेशन आमलाई यहां डिटेल दिये गोछा मैले यहां गीवन पनी तपैर समक्षी यहां टिपने छू और Manufacturing Company Usage 12,000 उनिट्स पर यूर भनेर देगोछा अब Annually Usage भन्निवित्निकै आमले जहें क्ये बुजन्द परे बने Annual Requirement हो Annual Requirement जासला आमी एले डिनोट गर्शों आई न यहां आमलाई 12,000 उनिट्स गिवन छा अनि तेस्ताई and the company is currently buying its requirement in two times भनेगोछा यो भनेगोचाई existing purchasing policy यो number of order दिएगो number of order भनेगोचाई two times देगोचा यो number of order को आदार माँ आमी के निकालना सक्षाँ में अडर साइज निकालना सक्षाँ जस्तो मैले यानिर अडर साइज अडर साइज जसला आमी क्यूले दिनोट गर्शों आई न खास गरी आमी पर्श बरीमा 12,000 यूनिट्स ने पर्चिज गर्णू परने तरत्यो अडर गर्णे बेलामा दुई पटक मात्रे पर्चिज गर्णू छा बान्चा ए सोंगता आमी के उगर्णू बर्शाद बन्दा ए 6,000 एक पटक मा आमी 6,000 पर्चिज गर्यों बने बल्ला दुई पटक मा आमी डू 12,000 पर्चिज उन्छा तसर्थ अडर साइज बने को 6,000 बायो जो अंडर देखें और्डरिंग कास्ट और्डरिंग कास्ट ओ बने को रुपीज 75 यो पर अडर दिये को सा आई ना अने तेस्ते आम लाए एंड क्यारिंग कास्ट इस रुपीज 0.2 पर यूनिट बने को सा यो क्यारिंग कास्ट क्यारिंग कास्ट सी ले दिनोड गरीं छा यो बने को रुपी 0.20 यो चैन पर यूनिट क्यारिंग कास्ट पर यूनिट में हुन छा आई ना अने आडरिंग कास्ट बने पर अडर मां हुन पर सा अनी कामलाई question लेकिये स्वद्धाई शा भने Is it favorable to adopt the existing policy भने रस्वदेगोचा existing policy चाएं company को लागी चाएं favorable policy होता adopt गर्ना चाएं उपएक्टाउम शाता भने रस्वदेगोचा ता सर्था आमी क्ये गर्न करचा भने यस्तो question मा माले यहां question पने लेखने भाएं Is it favorable to adopt the existing policy यस्तो स्वदेगोच ता सर्था आमी यहां क्ये ख्याल गर्न करचा भने पहले आमी cost एट EOQ निकाल शां EOQ को cost निकाले रहा और यह एग्जिस्टिंग पोलीशी अनुशार शां cost कती पर्षा र EOQ को cost कती पर्षा भने रहा compare गर्षां तेसे को आधार मा हमी चाहें existing policy उपएक्त छकी शाईना बनने गुरा शां idea पाउंशां मा solution तीर लागे solution को लागी सब्बंधा शूरु मा तमाईले total cost total cost at existing policy निकाल शां existing policy को total cost calculation गर्णा को लागी आमी Q अपण 2 इन्टु C plus A अपण Q इन्टु O गरिंच अईले आमला याँ डिस्काउंट अरू केइपनी देगो शाई ना डिस्काउंट अरू ना देगो ना ले याँ लेस डिस्काउंट गरिड़ानू पर देगी ना order size आमी existing policy को लागी order size अगी आमी 6000 बनेर निकालेगा थियों तो 6000 उनिट्स डिवाइट बाइट बाइट इन्टु क्यारिंग कस्ट C बनेगो 0.2 जा अणी प्लस A बनेगो आमरो कती 12,000 हो आईना 12,000 डिवाइट बाइक्यू बनेगो 6000 अनि इन्टु ordering cost O बनेगो 75 जा अबे यो आमी क्याल्कुलेशन करे रेरों जास्तो 6000 अनि डिवाइट बाइट बाइट इन्टु 0.2 यो गर्दा आमरो यो 600 अनि प्लस यो साइट को बनेगो इन्टु क्याल्कुलेशन करना सगीन जा यो आमरो अग्जिस्टिंग पोलिशी अनुसार को टोटल कास्ट हो येरफोर टोटल कास्ट अंडर अग्जिस्टिंग पोलिशी इस बने रा आमी ये 750 लेखना सब्लेशन अगेन फेर ही आमी क्याल्कुलेशन करना सबने टोटल कास्ट येट इयो क्यू पनी निक्याल्कुलेशन करना को लागी आमी 2AOC गरिंज येसमा वैल्यू सब्स्टिजूट गरे रा आमी पहले ये टोटल कास्ट येट येक्यू निक्याल्साँ टू ये बनेगो आमरो 2,000 छा इन्टू अर्ट्रिंग कस्ट बनेगो 75 औनी अज़ इन्टू क्यारिंग कस्ट बनेगो 0.2 येसला आमी रूट बाट बाइर निकालों पहले पहले मॉन्टिपलाए गरों अईन्टू इन्टू 12,000 औनी इन्टू 75 इन्टू 0.2 ये शोगर्दा आमरो कती आमने रही चा बन्दा 3,60,000 आउं छा अईन्टू 3,60,000 आमी अंडर रूट बाइर निकालों बने ये आमरो रूपीज 600 आउने रही चा अब यहां बटा आमी क्ये कॉम्पियर करनू करे और अगीको आधार माचा ही डिसीजन बने दिनू करने हु the total cost at az दिस्टिक पलीस ऑ की हरे वे इस धर बन्दा घुड Nahum Stan decompassi क्योग ंिस्टिक लिस्टिक टाङर त दिस्टेश क्षट ट्ने कर दिस्टिक, इस्टिक क्योई pics इस नॉट फेवरेबल टू दा कमपणी बने रामी ये सरी डीसीजन दिन जाओं कि ना की एग्जिस्टिंग पोलीशी अनुशार आमीचे पर्चेस गर्यों बने साथ से पचार सुड़वय कर्श लाग दाईचा तरह यग्जामपल गुरुप मा इले यूटा क्वेशन लियेग शू र यो क्वेशन मा दियेगो इन्फोर्मेशन मा इले यानी र गिबन बने र टिपने वेख जस्तो औ कमपणी बायच मैट्रियाल फर आउटसाइड स्द्शप्लायर्स फर Skills 30 पार योनित वाने ला पर्चिसप्राइस देखो सा यो अन्या कॉस्ट पार योनित उफ मैट्रियालो मैट्रियाल को कॉस्ट पार योनित वाने को रुपीस 30 पार योनित देखो सा यह ज्किट की बहें बंदा inventory value बनेंचे लाइ तेस्ता है total annual requirement is 400 units बनेर देको छा annual requirement annual requirement लाइ LED नोट गरिंचा यो चाहि 400 units छा अनि तेस्ता है the following information is available बनेर आम लाइ दियो cost of placing and order बन्छा an order योटा order को लागी लागने charge बने ordering cost बायो ये रुपीज 200 सा अनि तेस्ता है annual return on annual return on investment बनेर देको छा 10% अनि तेस्ता है rent insurance ctc per unit बनेर रुपीज 1 देको छा ये annual return on investment र rent insurance रुदुई चाला जोडे हो बने आमरो carrying cost आउने हो अईना तसर्त आमी यानीर carrying cost बनेर मैं या लेख़दीनी बने carrying cost c equal to अब यहाँ दी एको दुए ओटा cost लाइजे आमी एड़ गरनु परशा जस्तो return on investment investment बाट प्रात्त बने return बनी जस्तो inventory मा आमी लगानी गरें तेसला store मा थनकाईर राहे हो बने अनि तेती बेला चाहिए create उने जुन एदी आमी material चाहिए आमी मार्केट मा चाहिए interest पने earn करना सब्किन धियो तसरत minimum interest rate minimum required rate of return पनी carrying cost को रूप मा लेखिन छा तेस्ते आमलाई rent insurance देखो आई ना यो पनी आमरो carrying cost उन्छ rent insurance return on investment return on investment आमलाई 10% देखो छा यो 10% calculation गरता जाई ले पनी 10% of inventory value को गरीं छा inventory value बने को cost per unit हो अनी plus rent insurance etc बने रूपीज 1 देखो छा तसरत आमी के कुरा ख्याल गरनु परे बने carrying cost बिद्र के के पर्षन रा ordering cost बिद्र के के सम्मा का लागी शुरच्चित रुपमा राख दा लागने जती पनी खर्षा अरु उन्छ ती सबय जाई के उन्छ carrying cost बिद्रकत देखाएंच तसरत यानी रहा आमी investment को return अनी तेस insurance अर्लाई carrying cost निकाल देशों यो 10% calculation करदा inventory value बने को cost per unit हो cost per unit 30 को 10% करशाऊ 10% of 30 अनी प्लस रुपीज 1 अब आमी 30 को 10% करदा 3 हुन्छ अनी 3 plus 1 carrying cost बने यो आम्रो carrying cost बायो अब requirement ले आम लाई कि शोदे को शा ततता तिर जाऊं जस्तो फर्स्ट नम्मर को solution एको solution तिर जाऊं एको solution में आम लाई optimum purchase lot size बने को शा optimum purchase lot size अब यहां और ले यो question बाट optimum purchase lot size बने को कियो होता यो बने बुज़नु पर शा जस्तो आमी यो क्यो economic order quantity बने को कि बने थे हो बने एक पटक मा purchase गरने तेस्तो परिमाड़ो जसले जस्त जुन खरीद गरता खेरी inventory management करता को cost सबय बनता minimum उन्छा बन्याचाँ optimum बन्ने बित्ने के ते सक्दो minimum बन्ने बुज़िन छा optimum purchase lot size बने को quantity शोदेको economic order quantity अलिकती indirectly शोदेको छा अनि यो यो क्यो calculation गरना को लागे आमलाए था संदेशा 2ao upon c बनने formula लगाएंचा राइस हैमा value अरू राखाऊं जस्तो 2 into a बने को 400 छा अईना into o बने को 200 divided by 4 अब एसलाए root अंडर बाट बाहरे निकालाऊं आईना यो calculation गरे रहा जस्तो 4 4 काट यो 200 into 200 200 200 गुईटा शान बने योटा 200 था बाहर हांँशा पक्काई बने बने सी 200 units बने को छे optimum lot size इट मेंज यो की वांँशा आईना तेस्ता ही number of order सोदे को शा आमी बी नम्मर को requirement मा बी नम्मर को solution को लागी number of number of order निकालाऊं number of order बने को A अपन EOQ हो A बने को आमरो 400 था annual requirement EOQ बने को 200 था यो गरता 2 times हाँशा यो number of order तेस्ता ही आम लाए third number को requirement मा सोदे को सामलाए cost at EOQ बने रहा और C नम्मर को solution को लागी पने मैं यहां लेखें total cost at EOQ EOQ को cost calculation करने पर बने आमी तेती बेला फार्मुला जहीं सेम नहीं सा 2 A O तर C ले अंगी divide गरेगा त्यों अईले आमी multiply गर शों पहले यह calculation करें कथी आमसा एरों आ जस्तो 200 multiply गरें एरों 800 800 800 800 64 64 64,000 आमसा एना एसलाइ रूर गाटा बाइर निकालने विलामा 800 रूभी जाऊंसा यह बने को cost ATOQ बनी हो यह सरी आमी आजको यह question मा दीएका दुयोटा example अरुको solution करे हूं आईना यह question मा existing purchasing policy चाहिए purchase का लागी चाहिए adapt करता चाहिए कती को favorable चाहिए बनने गुर्या को संग संबंदित question यह question मा बने आम लाई चाहिए carrying cost calculation करना का लागी चाहिए carrying cost का different item अरो दिये गो थियो रती carrying cost भीत्र percent बनने जसले भुझदू उन्छ र जसले यह चाहिए 10% calculation करता cost per unit inventory value गाटा calculation गर्णू करशा बनने जसले आइडिया चाहिए वहाँ और लाई बनने यह सजले उन्छा आई ना अनि तेशते आमला requirement मा optimum purchase lot size बनने यह optimum purchase lot size बनने चाहिए क्यो हो बनने confusion होना सक्षा यह बनने चाहिए economic order quantity हो optimum purchase बनने को आदर सा purchase हो दुएवडा एक्जाम्पल solution गरेटा मैले यह यू class complete गरें अर्गो class मा बने मा तप आरलाई tabulation method संबंदित कंसेद दीन्छू तब संबंगा लागी बने यहाँ अरू संब बाटा बिदा उन्छू अस्त नमस्ते